नमस्कार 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 दोस्तों, मैं niklesh Jain Hindi chess base India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों एक बार फिर से मैं शतरंज के जादूगर मिखाइल ताल की एक और जादूगरी आपके सामने लेकर के आया हूँ। काफ़ी लंबे समय बाद एक बार फिर से ताल के ऊपर मैंने एक गेम देखा और एक बार फिर से वही हुआ जो हर बार होता है कि उनके आप दीवाने बन जाते हो कि मिखाइल ताल जैसा कोई नहीं। तो आइए देखते हैं मिखाइल ताल की आ, ये जादूगरी क्या कुछ हुआ इस मुकाबले में। मिखाइल ताल ने सफ़ेद मोहरों से शुरुआत की, ई फोर डी सिक्स से मैच शुरू हुआ, D four G six, knight F three, bishop G seven, bishop E two, बिल्कुल नॉर्मल ओपनिंग यहाँ पर मिखाइल ताल ने करी। Knight F six, knight C three, castle castle, C five यहाँ पर अपोनेंट खेलता है। बहुत ही जिसको कह सकते हो कि उनके सामने जो खिलाड़ी थे, खैर उनका नाम मैं एक बार डिस्कशन कर लूँ, जोनाथन स्पीलमैन, जो कि काफ़ी बड़ा नाम जो है माना जाते रहे हैं शतरंज में और काफ़ी सारी थ्योरीज उन्होंने लिखी हैं। तो काफ़ी मतलब आप कह सकते हैं कि स्ट्रॉन्ग grand master, उस समय के सबसे स्ट्रॉन्ग grand masters में से एक उन्हें माना जाता रहा है अपने समय के। तो सी फाइव किया उन्होंने, ओके, इमीडिएटली सेंटर को यहाँ पर चैलेंज किया मिखाइल ताल के। मिखाइल ताल ने सेंटर को क्लोज रखने का फैसला किया, D five, knight A six. ये बहुत ही अच्छा वेरिएशन आप कह सकते हो इस लाइन में इसको फेस करने का। ओके, अब ये नाइट जो है बाद में जैसे इन्होंने कहा रुक E one, knight C seven पर जाता है और अभी बी फाइव की तैयारी जो है यहाँ पर ब्लैक जो है वो करता है। Okay, bishop F four, now B five. अब ये बी फाइव का आइडिया ये है कि बी अगर आपने कुछ नहीं किया तो क्वीन साइड से आपके ऊपर एक स्टोम, एक अटैक जो है वो आ रहा है, तो आप बी फाइव का पॉन लीजिए और ई फोर का पॉन दे दीजिए। ये इसका कॉन्सेप्ट है और ये पोजीशन को इक्वल बनाए रखता है। तो वही हुआ इस गेम में कि पोजीशन इक्वल चल रही थी। Okay, knight into C seven, queen into C seven, bishop C four, knight F six वापस जाता है यहाँ पे और अभी यहाँ पे वाइट खेलता है एच थ्री। ये एच थ्री मूव इंपॉर्टेंट इसीलिए है कि एक तो ये बिशप अगर बचाना है तो इसके लिए जगह बनानी पड़ेगी, दूसरा बिशप जी फोर को भी हमें जो है इस बिशप को एक अच्छा स्पॉट नहीं देना है हमें कि वो यहाँ पर आकर के प्ले करे, तो उसका स्पॉट रोकना है, ठीक है। और अब देखिए अगली चाल क्या आती है, रुक ई एट। आप यहाँ पे सोच सकते हो कि ब्लैक ने यहाँ पे नाइट एच फाइव क्यों नहीं किया, क्योंकि हमें बिशप बचाना अगर पड़े और ये भी मर रहा है, बिशप पीछे जाना तो अच्छा होगा नहीं। तो एक्चुअली मैं यहाँ पे वाइट की तरफ से एक चाल आ रही थी बिशप जी फाइव। अभी क्या है कि अगर बिशप इंटू बी टू मारा तो रुक इंटू ई सेवन आ रहा है, तो इसीलिए पहले अपोनेंट ने रुक ई एट खेला तो मिखाइल ताल ने भी यहाँ पे रुक बी वन खेल दिया। अभी तक पोजीशन बिल्कुल इक्वल चल रही थी, किसी को कोई ऐसा खास एडवांटेज जो है नहीं है बोर्ड पे, लेकिन वाइट को स्लाइट बेटर आप बोलोगे यहाँ पर। उसके बाद ए फाइव और मिखाइल ताल खेलते हैं queen D two, queen B six, B two पे शायद एक हल्का सा प्रेशर और रखना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे मिखाइल ताल अब अब यहाँ से आपको समझना पड़ेगा, जैसे आप लोग में से बहुत सारे लोग अटैकिंग गेम खेलना चाहते होंगे, आक्रामक गेम खेलना चाहते होंगे, ये सीखने वाली जगह।
कि आप अटैक तभी कर सकते हैं जब आपके मोहरे तैयार हों। तो यहाँ पे मिखाइल ताल जैसे प्लेयर, ऐसा नहीं है कि हर चाल पे मिखाइल ताल सेक्रीफाइस मार देते थे, नहीं, वो सेक्रीफाइस तभी मारते थे जब उनके बाकी के मोहरे तैयार होते थे। और इसीलिए कई एमेच्योर प्लेयर फेल हो जाते हैं, उनको सैक मारते देते हैं लेकिन उनके मोहरे तैयार नहीं होते बाकी के। तो यहाँ पे देखिए कि ताल कैसे कैसे अपने मोहरों को पहले इकट्ठा करते हैं, रीग्रुप करते हैं, इसको रीग्रुपिंग कहते हैं। रुक ई थ्री, तो अभी रुक को डबल करने की तैयारी पहले। ओके, बिशप ए सिक्स, ये चाल मिखाइल ताल के लिए बहुत अच्छी चाल थी, क्योंकि मिखाइल ताल का अगर आप ये बिशप ध्यान से देखो तो बैड बिशप है, क्योंकि उनका पॉन डी फाइव पे फिक्स है। तो ताल ने यहाँ पे एक्सचेंज करने में कोई कोताही नहीं बरती। और ये कॉन्सेप्ट बड़े क्लियर होते हैं ये ताल जैसे विश्व चैंपियंस की कि कब एक्सचेंज करना है कब नहीं करना। और और आ, बाकी के प्लेयर्स में यही कन्फ्यूजन पैदा होता है कि कब एक्सचेंज करना है और कब नहीं करना है। ओके, रुक बी ई वन, तो रुक को डबल करते हुए ई सेवन पे यहाँ पे अटैक कर दिया। अब यहाँ से एक दो चाल में आपको दिखेगा कि कैसे ताल एक महान खिलाड़ी है और सामने वाले को कंफ्यूजन हो रहा है चालों के सिलेक्शन में। जैसे यहाँ पे सही चाल होनी चाहिए थी रुक ए सेवन, लेकिन अपोनेंट ने सोचा कि शायद किंग एफ एट ज़्यादा अच्छा है, किंग ज़्यादा कुछ कर नहीं रहा है, लेकिन ऐसी एक एक चाल आपके लिए वीकनेस लेकर के आती है। ओके, किंग एफ एट खेला उन्होंने, तो यहाँ पर मिखाइल ताल खेलते हैं नाइट जी फाइव। अभी देखने में तो लग रहा है कि ये क्या कर रहा है, एच सेवन पे तो कंट्रोल है, तो और क्या कर सकता है, ई सिक्स पे क्या कोई सेक्रीफाइस आ सकता है, इसी तरह से आदमी सोच रहा है। ठीक है, सामने वाला यहाँ पे क्वीन बी सेवन खेला उन्होंने, ई सेवन को एक और सपोर्ट दिया, और उनका यहाँ पे एक और प्लान था जो कि सबसे खराब प्लान साबित हुआ बाद में। ताल ने इमीडिएटली यहाँ पे सी फोर किया और डी फाइव के पॉन को प्रोटेक्ट कर दिया। ये एक टेम्पो लेने वाला मूव था, डी फाइव पे अटैक करते हुए बी फाइव पे आने की कोशिश, और उसके बाद क्वीन बी फोर। और दोस्तों जानते हैं कि आप इस पोजीशन की सबसे खराब चाल दरअसल यही है। ब्लैक एक्सचेंज करना चाहता है, लेकिन वही एक बार फिर मिखाइल ताल को पता है कि कब एक्सचेंज करना नहीं करना। और मिखाइल ताल यहाँ पर अच्छे से जानते थे कि ये जो वजीर है ये अपने राजा से ऑलरेडी बहुत कट गया है और एकदम इसके पास ज़्यादा जगह नहीं दिख रही है। तो ताल ने यहाँ पर खेला क्वीन ई टू, एक्सचेंज नहीं किया। और दूसरा क्या किया कि उन्होंने ये देख के रखा कि ये मूव कभी भी आ सकता है, इस क्वीन पर अटैक कर दो, क्योंकि इसके पास ज़्यादा जगह बचेगी नहीं, अगर रुका है तो क्वीन ए फोर फोर्सफुली जाना पड़ेगा। अब ये सिर्फ ये क्वीन बी फोर जो मूव है ये ताल के लिए बिल्कुल सही सेट बन गया आक्रमण करने का, जिस तरह से वो अंदाज में आक्रमण करते हैं। क्यों ये सब कुछ उनके दिमाग में चल रहा है, खुद तो अटैक कर रहे हैं, अपोनेंट की खराब चालों पर नजर रखना ये ताल की सबसे बड़ी खासियत थी। अपोनेंट ने यहाँ पे किया एच सिक्स और बस आ गई ताल की चाल। यहाँ पर ताल की चाल, ताल का कमाल कि उन्होंने देखा कि ये क्वीन दूर है, ये रुक दूर है और ये मोहरे शायद उतने अच्छे से डिफेंड नहीं कर पाएंगे आक्रमण को। तो अगर आपको सोचना हो ताल ने क्या किया तो पॉज करके सोच लो। ताल जी ने खेला यहाँ पर नाइट इंटू एफ सेवन।
ओके, यहाँ पे अपोनेंट ने मारा, नहीं मारेंगे तो वैसे ही आपकी पोजीशन जो है जा रही है। नेक्स्ट मूव में नाइट इंटू डी सिक्स आ रहा है, नाइट इंटू एच सिक्स आ रहा है। तो अब यहाँ पर फिर से ताल ने कमाल की चाल खेली। नॉर्मली हम सोचने वाले इस तरीके से सोच सकते हैं कि यहाँ पर रुक इंटू ई सेवन आएगा, rook into E seven, queen E seven, king G eight, लेकिन उसके बाद देखो कि ये तो किंग तो भाग जाएगा, मात तो होगी नहीं। तो ताल बिल्कुल परफेक्ट थे, पक्के थे, उन्होंने खेला रुक बी थ्री पहले। अब इस चाल का क्या कमाल है, घोड़ा दिया हुआ है पूरा का पूरा, लेकिन कमाल ये है कि पहले क्वीन को करो साइड लाइन और उसके बाद क्वीन को सामने ला के दो चेक, किंग जाएगा एफ एट और फिर लेकर के आओ अपने रुक को बी सेवन। तो देखो वो जो क्वीन बी फोर पर रखा था उसका इस्तेमाल ताल ने किया रुक को लाने में बी सेवन तक। तो ये कमाल की जो एबिलिटी है ना, ये बनाती है मिखाइल ताल को मिखाइल ताल। उनको पता है कि मोहरे को कहाँ से कैसे पहुँचाना है जरूरत की जगह पर। ओके, अपोनेंट ने यहाँ पे खेला queen C eight. Analysis recommend करते हैं आपकी knight G eight better connection हो सकता था, लेकिन बी डी सिक्स के बाद इतना आसान खेल नहीं रह जाता। यहाँ पे बिशप एफ सिक्स और रुक ई फोर जैसी चाल के बाद यहाँ पर वाइट के पास ही जो है विनिंग एडवांटेज है। खैर रुक बी सेवन पे ब्लैक ने क्वीन इंटू सी फोर मारा। ओके, तो वाइट ने कंटिन्यू किया बिशप डी सिक्स, ये तो चाल है ही। यहाँ पर आप देख सकते हो कि आप मार तो सकते नहीं हो क्योंकि यहाँ पे मात लगी हुई है। तो उन्होंने अब नाइट जी एट खेला। तो अब यहाँ पे फिर से गुड मूव आती है मिखाइल ताल की तरफ से, वो थी आ, आप लोग सोच रहे होंगे रुक ई फोर, लेकिन रुक ई फोर सबसे सही चाल नहीं है यहाँ पे। क्यों? Rook E four, queen E four, queen E four, E D six, queen F four. अब वो देखिए अभी मारने पे मात नहीं हुई है ना। Knight F six, queen into D six, king G eight, queen into C five. ये जो पोजीशन है ना, ये पोजीशन वाइट के लिए स्लाइट बेटर तो जरूर है, लेकिन ये उतनी फिनिशिंग पोजीशन नहीं है क्योंकि ब्लैक के पास काफ़ी सारे मोहरे हैं, जैसे कि मैच में हुआ है। एक और थी कि अगर यहाँ पे बिशप इंटू ई सेवन मारने जाते उस पोजीशन पे जिस पे हमने देखा रुक ई फोर, तो वो भी सही चाल नहीं है। इवन ब्लैक की पोजीशन, वाइट की पोजीशन खराब हो सकती है। Rook into E seven, rook into E seven, knight E seven, queen E seven, king G eight के बाद आप देखोगे कि ऐसा कुछ अटैक बचा नहीं और आप पीस डाउन हो। तो मिखाइल ताल की ये खासियत भी बहुत ज़रूरी है कि आप अटैक करें ठीक है, लेकिन आपको परफेक्टली उसके बाद आपकी जो एक्यूरेसी है मूव की वो भी बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो यहाँ पे रुक ई थ्री खेला उन्होंने। अब इससे क्या हुआ आगे, bishop rook F three check आ रहा था, सो बिशप एफ सिक्स खेला आप उन्होंने, लेकिन स्टिल रुक एफ थ्री यहाँ पे काम करता है क्योंकि अब बिशप इंटू ई सेवन अब काम कर रहा है, even rook into F six आ रहा है यहाँ पे, आप ध्यान से देखो तो। तो उन्होंने खेला यहाँ पे किंग जी सेवन यहाँ पर, सो किंग जी सेवन पे अब बिशप इंटू ई सेवन मारा, now rook into E seven मारा। अगर bishop into E seven opponent मारेगा तो रुक एफ सेवन चेक है, king H eight, queen G six के बाद आप देखो मात लगी है, तो उन्होंने रुक इंटू ई सेवन मारा, but rook into E seven, knight into E seven, queen into F six check, king G eight, queen F seven check, king H eight, queen into E seven. Opponent ने क्वीन इंटू डी फाइव मारा, बट रुक एफ सेवन के बाद यहाँ पर स्पीलमैन ने रिजाइन कर दिया। तो मिखाइल ताल की शानदार जीत। और सबसे बड़ी बात है, इस गेम को आप रिव्यू करोगे तो देखोगे तो आपको लगेगा कि उन्होंने शुरुआत में कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं किया, शुरुआत में अपने मोहरों को इकट्ठे किया और उसके बाद आपको डिफरेंस दिखेगा दोनों खिलाड़ियों की सोच में, समझ में। और फिर नाइट एफ सेवन के बाद तो खैर ताल का जादू जो है वो सिर चढ़ के बोला पूरे गेम में, और कोई मौका जो है वो अपोनेंट को कहीं से मिला ही नहीं। और ये रुक ई थ्री जैसी चाल मुझे बहुत ही अच्छी लगती है। एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जब आपने एक पीस सेक्रीफाइस दिया हो, और यही ताल और बाकी के खिलाड़ियों में अंतर यहाँ पर पैदा हो जाता था उस समय। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए chess base India. Chess base India के लिए मैं niklesh जैन, जय हिंद।